Hey guys, मेर नमस और माब आप देख रहे हैं TechBuilds और गाइज अभी रिसेंटली PlayStation ने अपना PlayStation 5 अनाउंस कर दिया था और साथ ही में इन्होंने अपनी अक्सेसरी भी लांच करी थी जो की मतलब PlayStation के साथ compatible होंगी और इन में जो PlayStation के भी दो variant लांच करे थे पहला variant तो with pluray player था और दूसरा वाला था without pluray player उसे वो जो without pluray player वाला था उसे सोनी बोलता है अपना all digital edition और जो with pluray player था वो तो normal PlayStation 5 ही बोलता है उसे और साथ ही में इन्होंने इसके साथ अपने पांच अक्सेसरी भी लांच करी थी जिन में सबसे पहला है हमारा dual sense controller एक headset एक media remote एक charging stand और एक HD camera तो guys twitter पे एक account है इसका नाम है iron man ps5 इस account का link में आप और description में दे दूँगा तो guys यह जो बंदा है यह event से पहले भी बहुत जादा चीज़ें सूनी के बारे में लीग कर रहा था और और उन में से जो बहुत सारी चीजे ठीक होये भीं तो इस के डोनों 프로 है कि इसके जो submit खाथ तो इसमड जो बंदे है इसने अभी अभी कि जो हमारे PlayStation 5 है इनके प्राइज और इनकी लांच डेट तोनों रिवील करती है तो गाइस इसकी ट्विटर पोस्ट में आपको अब स्क्रीन पर भी दिखा रहा हूं इसमें इसने लिखा हुआ है कि जो PlayStation 5 होगी वो holiday season of 2020 मतलब यह जो नुवेंबर डिसेंबर वाला सीजन होते हैं इसे भार की कंट्री में holiday season बोलते हैं इस वाले टाइम पीरियड में PlayStation लांच होगी और यह नौर्थ अमेरिका और यूरोप में 20th November से आपको मिलनी शुरू हो जाएगी और साथी में इसने इसका प्राइज भी दिया है हमें कि यह कितने डॉलर्स की होगी तो इ इसका जो प्राइज है वो वेरी करेगा मतलब कंट्री इसके प्राइज बढ़ेंगे भी और कम भी होंगे तो मैं आपको डॉलर्स वाला प्राइज बता देता हूं तो डॉलर्स में 499 डॉलर्स की है मतलब यह अगर इंडियन रूपी करते हैं तो 37,000 रूपीज हो गए ठी 1 दीर आ जेंगे लेकिन फो 60 डॉलर्स के होंगे तो 60 डॉलर्स हमारे हो गए 60 डॉलर्स हमारे आराउंड 5000 हो गए ठीक है तो मतलब 49 फॉल पित्रा कंट्रों सा उसके सेम प्राइज एक हां ठीक है जो पिछले वाल कंट्रोब वो हमें राउंड 3,000 रुपीस का मिल जाकता है ठीक है न हां जी तो ये वाला 4500 का होगा और चाती में जो इनका ये चार्जिंग स्टेशन है वो होगा 29 डॉलर का 29 डॉलर राउंड 2,000 रुपीस हो गए ठीक है और ज हो गए ठीक है तो जो एच्टी कैमरा और डूल सेंस कंट्रोलर ये दोनों सेम प्राइस के 4500 और चार्जिंग स्टेशन 30 डॉलर का तो ये 2,000 रुपीस के असपास ठीक है और इसने साथ में और भी इंफॉमेशन दिये है हैट सेट के बारे में जो हैट सेट है वो इनका जो पल्स 3D वायरलेस हेट सेट है वो हमें मिल जाएगा 159 डॉलर जो की बहुत सादा है क्योंकि ये राउंड अगर इंटियन रुपीस में हम इसे कंवर्ट करें तो ये 12,000 रुपीस होते है 159 डॉलर तो ये बहुत सादा मेहंगे हेट सेट हैं और इसके साथ इस बंदे ने का है कि जो सोनी है वो ओफिशली एक वर्टिकल स्टैंड भी इसके साथ लांच करेगा पीएस फाइव के साथ और वो होगा 24.99 डॉलर तो 24.99 डॉलर हो गए अराउंड 2100 ठीक है अब बात करें जो इसका मीडिया रिमोट है वो होगा 29 डॉलर का वो मतलब 24.99 डॉलर हो जाएंगे हमारे अराउंड 1800 रॉपीज और जो इसका मीडिया रिमोट होगा वो होगा 30 डॉलर का तो वह अराउंड 2000 रॉपीज का ठीक है और इसके साथ इसने यह भी का है जो वर्टिकल स्टैंड होगा कुछ ही कंट्री में मिलेगा आपको सारी कंट्री में नहीं मिलेगा मतलब यह पता नहीं की ऐसा क्यूं है लेकिन और इस बंदे ने और कुछ तो लीक किया नहीं अभी सिरफ ये ही सब किया है मैं इस बंदे के टुटे रकाउंट का लिंक देंगा वहां से जाकर आपको अगर और कोई इन्फोर्मेशन देखनी है आप वह भी देख सकते हो ठीक है तो इस वीडियो इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो फिर गाइस प्लीज हमारे चानल को सब्सक्राइब करें हमारे चानल पर ऐसी PC-related content पीएस रिलेटेड मतलब कि सारी computer hardware क्योंकि इस पर playstation में भी अच्छे वाले hardware का यूज होने वाला है तो फिर कहलो इसलिए यह cover up करना भी जरूरी था और हाँ इस बंदे ने को और चीज़ भी कही है कि जो इनका blu-ray edition होगा और जो नॉन blu-ray edition होगा दोनों में $100 का फरक जो विद ब्लू-ray player है वह आपको $499 का मिलेगा और जो विदाउट ब्लू-ray वह आपको $399 तो मतलब जो विदाउट ब्लू-ray वह आपको $30,000 का मिल जाएगा और विद वाला around $40,000 का ठीक है तो बहुत ज्यादा अच्छा होने वाले मैं एक comparison video भी लाने वाला हूं इन दोनों की specifications में बिल्कुल डिफरेंस नहीं हो सिर्फ एक प्लू-ray player कर ही difference हो जो विद प्लू-ray player है उसमें भी हमें SSD मिले की 825GB के और विद वाले में भी 825GB और विदाउट वाले में भी मतलब इस बार सोने बहुत सारे addition निकाल तो प्लेस्टेशन होंगी और उन्हें में हमें अपना काम चलाना पड़ेगा वाइस जैसे मैं बोड़ रहा कि हमारे चैनल सारा gaming जो भी आता है इस नीश में वह सारा हम cover कर लेते हैं और आपको time to time updates देते रहते हैं तो इन सारे updates को time पर पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर subscribe करें क्योंकि अगर आप subscribe करोगे टगकरण से झाल झाल